हेलो दोस्तों गुड मॉरिंग स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल क्रेट वेल्थ वित अतुल में मैं हूँ आपका दोस्त अतुल गोयल आज हम डिसकस करेंगे काबेरी सीट्स कंपनी लिम्टिट के बारे में ये कंपनी बीज बिनाने में एक्सपाइट है उस फिल्ड में ये काम करती है क्रेंट मार्केट प्राइस इसका जो है 503 का है 52 भी खाई देखेंगे 682 का है और 52 लोग तो 74 का जो इसने भी रिसेंटली बनाया है अगर कंपनी की बात करते हैं तो ये इसका जो मार्केट कैप है 3000 क्रोड के आसपास का है स्मोल कैप कंपनी है फेस वैल्लू दो की है डिविडेंट परसेंटेज 150 परसेंट का है डिविडेंट जो बनता उस प्वाइंट सिफ जिलो परसेंट है जो की ज्यादा इसकी 54.71 की है डिविडेंट जो है एवरेजली 50 परसेंट से उपर की आ रही है जो कि एक अच्छी चीज होती है इंडस्ट्री पीस 27.85 की है जबकि ये अपनी 9.27 पी पर काम कर रहा है ये भी एक अच्छी चीज है एपिस 54.30 परसेंट की है हम अपनी चेक्लिस देखते हैं टिकर टेप साइट पर जो इसकी फार वेल्यू है ये जो क्रणट प्रॉइस है अपनी फिर वैल्यू से नीचे काम कर रहा है रिटर्न को अगर इसके रिटर्न को एबोटी से ऐ ग्रेंक के अबडी से तो बैटर बताया गया है यह अपर कि ये शेर यो रिटर्न देताstes próxim कैबडी से जाला देता है, डिविडेंट में बताया ज्यादा इंप्रेसिव नहीं है, जड़ा अट्रक्टिव नहीं है, एंट्री लेवल, गुट टाइम टू कंसिडर, मतलब स्टोक अपने ओवरबोर्ट जोन में नहीं, एक पीक जोन में चल रहा हो, जहां पर लोग भाग रहे हो उसे लेने के लिए, और उस टाइम पर क्या होता है, कि क्रेक्शन होने का जा निक्चे आने का डर रहता है, बट यह अपने ओवरबोर्ट जोन में नहीं है, गुड टाइम तो कुछ भी आसा नहीं है, तो सेफ कमपनी है, लोरिस कमपनी है, जैसे मैंने आपको बताया है, यहाँ पर लोरिस कमपनी है, समाल कैप है, सीड्स में यह काम करती है, 75% अने लिस्ट बता रहे हैं कि इसे खरिदना चाहिए इस टाइम पर इस प्राइस पर, ROC इसकी 23.5% है, ROC होता है, return on capital employed, ROE इसकी ROE का मतलब होता है, return on equity 22.5% है, ठीक ठाक है, अगर हम इसका चार्ट को देखते हैं, जिरोधा पर हम अलग से discuss करेंगे, अब हम इसका 208 DMA को देखते हैं कि यह से उपर काम कर रहा है या नीचे काम कर रहा है, इसने जो cross किया था 2200 DMA को, वो एक जून को किया था 474 पर, उसके बाद यह 650 तक गया, again correction होई, और यह अब support ले रहा है, अपने 200 DMA पर, नीचे जाता है, वहीं से bounce back करता है, तो 200 DMA ज अब पिछे का chart देखेंगे, almost यह, इसी range में काम कर रहा है, जो price अभी इसका आ रहा है, तो एक अच्छा stock है, इसे consider किया जा सकता, आगे के लिए, company है reduced debt, debt free company है, यह almost, अगर हम इसके कुछ quarters देखते हैं, पिछे के, तो कैसे यह काम कर रहा है, वो हम देखते हैं, sales है 92 crore से increase हो के 134 crore की होई है, operating profit जो है, वो 13 crore से increase हो के 17 crore का है, June मैं बहुत ही Universe dane, 287 crore के results, इस जुन में भी 236 crore के results है, इस जुन में देखेंगे 204 focus हैं, तो देखेंगे बहुत ही अच्छा रहता है, जो results आते है, 204, 236, 287 आप देखेंगे जून कोटर अच्छा रहता है पर अच्छा हर बार उससे भी अच्छा होता है यह आप चीज देखेंगे ऑपरेटिंग जो इनके मार्जन्स है जो 14% हुआ करते थे वह इंक्रीज होके आप देखेंगे कि 40% को भी टच्च किया है इन्होंने और अब यह 12% के आसपास अभी काम कर रहे हैं अगर जून में देखेंगे तो इनके उप्रेटिंग मार्जन्स जो है 35% के दें 38% और अब यह 40% पर काम कर रहे हैं जून के अंदर तो जून कोटर आपको कंसीडर करना चीए देखना चीए इनका तो नेट प्रोफिट जो है 9 क्रोड से इंक् जो की इंक्रीज हुई है ओप्रेटिंग मार्जन आप देखेंगे अगर एनुली अगर देखते हैं इसमें सप्टमबर और जून क्वाटर का नहीं देखते हैं ओवराल इयर में क्या हुआ है वो से अगर देखते हैं तो अप्रेटिंग मार्जन आप देखेंगे 20% फिर 22 27 अब यह 29 परसेंट जो इसका मतलब बिजनस में तब ही आप मार्केट शेयर अपना प्राइस को इंक्रीज कर पाते हैं सोरपे की चीज को आप 120 में भी बेच पा रहे हैं इसका मतलब यह चीज है नेट प्रोफिट जो है 128 से इंक्रीज होके 259 का हुआ है और अगर 12 मंत का प्रीबियस देखें तो 365 का है जो कि बहुत ही कि है अगर इनकी डेट को देखते हैं तो डेट फ्री प्रीज कंपनी है तीन करोड़ एंक करोड़ दो करोड़ Cornflow मतलब इनको अपना काम चलाने के लिए अपने बिजनस को चलाने के लिए बिलकली डेट नी चाहिए इनके पास रिजरव अच्छे है र अगर हम इनके पैटर्न को देखते हैं तो प्रमोटर्स ने जो है दिसंबर 2017 में जो थे 54.79 था इन्होंने इंक्रीज किया 55.09 हुआ अब 55.52 के काम कर रहे हैं मतलब बीचीच में अपनी प्रमोटर होल्डिंग को बढ़ा रहे हैं दिले दिले से आप देखेंगे दो ट्रेंचीज में इन्होंने अपनी प्रमोटर होल्डिंग को बढ़ाया है जो कि एक अच्छी बात है प्रमोटर को अपने बिजिनस के ऊपर क यह आगे चलके growth करेगा तभी वो अपनी holdings को बढ़ा रहे हैं FII देखेंगे 15.76 से increase होके 17.55 13.01 से यह थोड़ा सा reduce हुआ है बट public holding जो देखेंगे यह भी reduce हुई है कहीना कहीं chunk जो है promoters ने और या फिर FII ने pick किया है public holding 16.45 से reduce होके 14.44% हुई है यह अच्छी चीज है इस पर जो targets अभी 12 November को जो मोतिलाल ओसवाल ने targets दी है अपने कावरी seeds के उपर 6.34 के दिये है market price अभी आपको मैंने दिखाया 500 के आसपास का है यहां से अलमोस्ट आपको 30% के आसपास के returns बनते हैं इनके हिसाब से बटन आपने targets मेरे different रहते हैं मैं आपको जुरोधा पर दिखाता हूं मैं जुरोधा एप्लिकेशन यूज करता हूं तो यह जुरोधा का चार्ट है daily का day frame जो है daily है इसके अंदर तो आप देखेंगे stock जो है इस range में पहले तीन वार टच कर चुका है यहां पर काफी पहले कि मैं आपको बता रहा हूं यह जो resistance है यह काफी strong resistance है आप देखेंगे यहां से stock rise किया 550 के असपास आया अगेन क्रेक्ट किया 440-450 के असपास गया फिर इसने इस level को द्वारा टच करने की ट्राइए की नहीं हो पाया इससे 550 के असपास फिर नीचे गया फिर उपर गया फिर नीचे फिर उपर उसी level पर जाके यह resistance फेज करता है 550 के आसपास उसे बाद COVID-19 की वाज़े से यह शेर नीचे आया इसने बहुत ही जल्दी से pick up किया और फिर देखिए आप जैसे इसने 550 के level को break किया तो यह सिदा 683 के level तक गया है जब इसने 550 के level को cross किया अब इसके अंदर अगेन correction mode में है और यह सेम उसी level पर द्वारा आ गया है 480-500 की range में अब इसने जो recently बनाया 480 के आसपास यह गया था और यह अभी 500 के आसपास है अगर आपको 480-500 के बीच में कहीं पर भी शेर मिलता है तो इसे लेना चाहिए 480 के आसपास मिलता है तो बहुत ही अच्छा है लेना चाहिए इसे और accumulate करना चाहिए अपने portfolio में इसे रखना चा है 550 का जो है resistance इसाट बनता है 550 के resistance को जैसी ये currents करता है तो अगेन आपको 700 के लेवल दिखाएगा एगा और 700 के लेवल को बीच करता है तो यह नाइटव आई outta 1 170 के लेवल पर अगर से तीन साल के लीच का रिटन आपको मिलता है मश्कील mahd तो वहां से अगर compare करते हैं तो आपको dividend भी यह दे रहा है, impressive नहीं है बट दे रहा है, यहां से आपको share double होने का पूरा दमखम रखता है, 550 का level यह एक अपते में cross करेगा, दस दिन में cross करेगा, जब तीन मिने लेगा या छे मिने लेगा, बट जिस दिन इसने 550 के level को cross किया, ओ दिन यह again 700 और जिस दिन इसने 700 को cross किया, वो 1000 के level पे easily पहुंच जाएगा, तो मैं time frame जो है, तीन साल का लेके चल रहा हूँ, इसने double होने के लिए, कि यह double हो सकता है, तीन साल के अंदर easily, fundamentally strong company है, downside जो देखेंगे, आप 20 रपे की downside बनती है, इसके अंदर 20 नहीं तो 30 रपे हो जाएगी, पर upside आप देखेंगे तो, easily 200 रपीज upside, 700 के आजपास का आप देखेंगे, तो 200 रपीज की upside बनती है, long term में देखेंगे, तो 500 रपे की upside है, 20-30 रपे का downside है, आप इसे consider कर सकते हैं, अपनी watch list में लगा सकते हैं इसे, और धे आप देखेंगे कामूलेट कर सकते हैं, जैसे ऐसे ये, नीची आता कोई market craft करते हैं, थैंक्यू, थन्याओ, झाल